नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर Brinder Study IQ GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 1000 जनरल नॉलेज क्वेश्चन का सेट टू। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी competitive exam की तैयारी कर रहे हो, SSC, UPSC, railway, cds, NDA या CAP assistant commandant, NDA या कोई भी STATE LEVEL EXAM, तो फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। फ्रेंड्स, मैंने इसका सेट वन आपको ऑलरेडी करवा दिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप जाकर देख लेना, जिसमें मैंने आपको हंड्रेड प्लस क्वेश्चन ऑलरेडी करवा रखे हैं। तो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है the longest railway platform in India. आपका आंसर होगा गोरखपुर। अगर आपसे लेंथ पूछी जाए तो one three six six point three three metre. Friends, अगर आपसे स्टेट पूछी जाए तो उत्तर प्रदेश। अगर उत्तर प्रदेश की कैपिटल पूछी जाए तो आपका आंसर होगा लखनऊ। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक रिसेंटली अपडेट ये है कि अभी 2021 में एक नया जंक्शन बना है कर्नाटका स्टेट में, जिसका नाम है हुबाली जंक्शन। अगर पूरा नाम पूछा जाए तो श्री, श्री सुधा सिद्धारूढ़ा स्वामी रेलवे स्टेशन, जिसको हम हुबाली जंक्शन भी कहते हैं। ये upcoming friends longest railway platform होगा इंडिया में भी और वर्ल्ड में भी, जिसकी लेंथ जो है वो है 1505 मीटर। तो फ्रेंड्स, अब आप इसको याद रखिएगा, आपको ये आने वाले एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, granite is which type of rock. तो आपका आंसर होगा इग्नियस रॉक। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स आपके लिए, ये कई बार एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Gobi desert is located in which continent. तो फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा एशिया। कंट्रीज पूछी जाए एशिया में कितनी है तो 48 कंट्रीज़, और वर्ल्ड का मोस्ट पॉपुलस कॉन्टिनेंट पूछा जाए तब भी एशिया आंसर होगा। अगर फ्रेंड्स बात यहाँ एशिया की हो रही है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि वर्ल्ड में मोस्ट पॉपुलस कंट्री कौन सी है तो आपका आंसर होगा चाइना। अगर फ्रेंड्स बात यहाँ पे चाइना की हो रही है तो हम ये मैं आपको बता दूँ कि इसकी जो करेंसी है वो है रिनमिन, और कैपिटल पूछी जाए तो बीजिंग। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सेलेक्टिव लिए हैं, तो आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी competitive exam की तैयारी कर रहे हो तो अभी आने वाले सभी एग्जाम में आपको मैक्सिमम क्वेश्चन जो है मेरी ही वीडियो से मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है Suez canal connect which two seas. तो आपका आंसर हो जाएगा मेडिटेरियन सीज और रेड सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है largest fresh water lake in world. तो आपका आंसर हो जाएगा लेक सुपीरियर। अगर स्टेट कंट्री पूछी जाए तो आपका आंसर होगा कनाडा। और अगर आपसे कॉन्टिनेंट पूछा जाए तो नॉर्थ अमेरिका। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक क्वेश्चन कई बार ये भी पूछा जा सकता है कि इंडिया में फ्रेश वाटर लेक कौन सा है लार्जेस्ट, तो आपका आंसर हो जाएगा वुलर लेक। अगर आपसे स्टेट या यूनियन टेरिटरी पूछी जाए तो Jammu and Kashmir union territory. Friends, एक क्वेश्चन यहाँ पर और भी पूछा जा सकता है कि इंडिया में सबसे बड़ा लेक कौन सा है, तो आपका आंसर होगा चिल्का लेक। अगर स्टेट पूछी जाए तो उड़ीसा। फ्रेंड्स, वो सेलाइन वाटर लेक है, आपको ये याद रखना है, ना कि फ्रेश वाटर। फ्रेश वाटर पूछा जाए तो वुलर लेक।
in India. Next question है, name the country which is known as land of thousand lakes. तो आपका आंसर होगा फिनलैंड। अगर आपसे करेंसी पूछी जाए तो फिनलैंड, फिनलैंड की तो यूरो। अगर आपसे कैपिटल पूछी जाए तो हेलसिंकी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा फ्रेंड्स, कई बार एग्जाम में आया हुआ है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the longest river of continent North America. तो आपका आंसर रहेगा मिसिसिपी। और आपसे कंट्री पूछी जाए तो यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अगर आपसे ये पूछा जाए फ्रेंड्स कि वर्ल्ड में लार्जेस्ट रिवर कौन सी है तो आपका आंसर रहेगा अमेजन। अगर आपसे लॉन्गेस्ट पूछी जाए तो नील। अगर आपसे ये पूछा जाए कि ये ओरिजिनेट जिसका मतलब ये कहाँ से निकलती है तो आपका आंसर रहेगा विक्टोरिया लेक। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, highest mountain peak in South America. तो आपका आंसर रहेगा माउंट अकनगुआ, जिसकी जो हाइट है वो है 6960। अगर आपसे कंट्री पूछी जाए तो अर्जेंटीना। फ्रेंड्स कई बार क्वेश्चन पेपर में आ जाता है कि वर्ल्ड में हाईएस्ट पीक कौन सा है, तो आपका आंसर है माउंट एवरेस्ट, जिसकी जो लेंथ है वो है, हाइट जो है वो 8848 है। अगर कंट्री पूछी जाए तो नेपाल। अगर फ्रेंड्स आप बात ये कर रहे हैं कि हाईएस्ट माउंटेन पीक ही, तो अगर आपसे इंडिया में पूछा जाए तो आपका आंसर होगा के टू, जिसको हम गोंडविन अस्टन भी कहते हैं। अगर आपसे ये पूछा जाए कहाँ पर है तो आपका आंसर होगा Jammu and Kashmir union territory. Next question है, name the country which is known as coffee pot of world. तो आपका आंसर हो जाएगा ब्राज़ील। अगर आपसे कंट्री पूछी जाए तो ब्राज़ील आंसर होगा। अगर आपसे पर्टिकुलर प्लेस पूछी जाए तो आपका आंसर होगा सेंटोस। और फ्रेंड्स यहाँ पे बात हो रही है ब्राज़ील की, तो मैं आपको ये बता दूँ कि ये वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट कंट्री है और इसको होमलैंड ऑफ रबर भी कहा जाता है। और इसकी जो कैपिटल है वो है ब्राज़ीलिया। और ये फ्रेंड्स ओनली कंट्री है वर्ल्ड में जहाँ जिसमें से इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास करती है। और अगर आपसे करेंसी पूछी जाए तो ब्राज़ीलियन रियल। फ्रेंड्स ये मैं आपको जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ ना, आपको इनमें से भी पेपर में क्वेश्चन पक्का देखने को मिलेगा, तो आप इनको कहीं नोट करके याद रखें, जरूर रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Paris is situated on bank of which river. तो आपका आंसर होगा सेन रिवर। अगर आपसे ये पूछा जाए कि फ्रांस की कैपिटल क्या है तो आपका आंसर होगा पेरिस। अगर फ्रांस की करेंसी पूछी जाए तो यूरो। अगर आपसे ये पूछा जाए कि फ्रांस जो है वो कौन से कॉन्टिनेंट में है तो आपका आंसर होगा यूरोप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the advisory to the constituent assembly. तो आपका आंसर होगा बी आर राव। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन सी डी एस 2020 में आया था, तो आप इसको याद रखिएगा। कई बार फ्रेंड्स ये क्वेश्चन एस एस सी या फिर रेल में भी रिपीट हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the nuclear bomb which was dropped by USA at Hiroshima in Japan. तो फ्रेंड्स आपका आंसर होगा लिटिल बॉय। कब गिराया गया था? तो आपका आंसर होगा 6 अगस्त 1945। फ्रेंड्स यहाँ पे बात हो रही है जापान की, तो उसकी जो करेंसी है वो है येन, और अगर आपसे कैपिटल पूछी जाए तो टोक्यो।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Pragyan rover installed in Chandrayaan two mission had how many wheels? तो आपका आंसर होगा सिक्स व्हील। और प्रज्ञान का मतलब होता है विजडम संस्कृत में, यानी कि इंटेलिजेंसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the full form of NITI Aayog? तो आपका आंसर होगा national institute for transforming India Aayog. Friends, इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का थिंक टैंक भी बोला जाता है और ये कब बना था? जनवरी फर्स्ट 2015 को, जिसका जो मेन एम है वो है to involve states in economic policy making of India. मतलब कि स्टेट को इन्वॉल्व, जो स्टेट्स हैं उनको इन्वॉल्व करना इकोनॉमिक पॉलिसी अगर बनानी होगी कोई भी तो उसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, aluminium is manufactured from which ore? तो फ्रेंड्स आपका आंसर रहेगा बॉक्साइट ओर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए, ये कई बार एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, distilled water is a good conductor और a bad conductor of electricity? तो फ्रेंड्स आपका आंसर रहेगा बैड कंडक्टर। अगर फ्रेंड्स आपसे ये पूछा जाए कि अगर डिस्टिल्ड वाटर में अगर हम एन ए सी एल यानी कि जो साल्ट हम खाते हैं घर पर, अगर इसके अंदर वो मिला दिया जाए तो क्या वो गुड कंडक्टर रहेगा या फिर बैड ही रहेगा? तो आपका आंसर हो जाएगा good conductor of electricity. Next question है फ्रेंड्स, यहाँ पर अब बात आ रही है डिस्टिल्ड वाटर, यानी कि इसका मतलब ये होता है कि इसमें कोई भी इम्प्योरिटी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, image of object which we see is formed on which part of human eye? तो आपका आंसर हो जाएगा रेटिना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए, कई बार फ्रेंड्स एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the fifth states of matter. तो आपका आंसर हो जाएगा बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। फ्रेंड्स ये फिफ्थ स्टेट है ऑफ मैटर की। अगर आपसे कोई पहली चार पूछी जाए तो आपका आंसर हो जाएगा सॉलिड, लिक्विड, गैस और प्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which gland is both endocrine and exocrine gland? तो आपका आंसर हो जाएगा पेनक्रियाज। अगर आपसे ये पूछा जाए कि इंसुलिन कौन सिक्रीट करता है तब भी आपका आंसर क्या होगा, पेनक्रियाज। अगर आपसे ये पूछा जाए कि इंसुलिन सिक्रीशन ना होने से हमें कौन सी बीमारी होती है या कौन सी डिजीज़ होती है तो आपका आंसर हो जाएगा डायबिटिक, डायबिटीज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, name the gland which is also known as master gland. तो आपका आंसर हो जाएगा पिट्यूटरी ग्लैंड। और फ्रेंड्स ये स्मॉलेस्ट ग्लैंड भी है हमारी बॉडी में, तो आप इसको याद रखिएगा। और ये कहाँ प्रेजेंट होता है, ब्रेन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Santosh trophy is related to which game? तो आपका आंसर हो जाएगा फुटबॉल। फ्रेंड्स आपको एफ कैट में हर बार एक या दो क्वेश्चन ट्रॉफी से रिलेटेड जरूर पूछा जाता है, तो आप इसको भी याद रखिएगा, ये कई बार एफ कैट एग्जाम में आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, kidney stone which formed in kidney is made up of? तो आपका आंसर होगा कैल्शियम ऑक्सलेट। फ्रेंड्स आपने कई बार सुना होगा लोग कहते हैं कि हमें किडनी में स्टोन हो गया। बेसिकली जो स्टोन बना होता है ना किडनी के अंदर, वो बना होता है कैल्शियम ऑक्सलेट का। आप इसको याद रखिए, कई बार ये क्वेश्चन पेपर में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ICC cricket world cup 2023 is held in which country? तो आपका आंसर हो जाएगा इंडिया।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Nati is classical dance of which state? तो आपका आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the governor, who was the first women chief minister, chief minister of an Indian state? तो आपका आंसर हो जाएगा मिसिस सुचेता कृपलानी, जो कि फर्स्ट चीफ मिनिस्टर थी किसी भी इंडियन स्टेट की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले first person in India who got Dada Saheb Phalke award. तो आपका आंसर हो जाएगा देविका रानी। और ये हाईएस्ट अवार्ड है इंडियन सिनेमा में। अगर आपसे ये फ्रेंड्स ये पूछा जाए ये कब देना, मतलब कब स्टार्ट हुआ था, तो 1969 में इनको मिला देविका रानी को। और फ्रेंड्स में बेसिकली दिया क्या जाता है, एक आपको स्वर्ण का कमल होगा जिसको हम गोल्डन लोटस कहते हैं, और कैश प्राइस होगा लगभग 1 मिलियन का, और साथ में एक आपको मिलेगा एक शॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the father of geography? तो आपका आंसर होगा एराटोस्थनीस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार फ्रेंड्स एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date doctor day is celebrated? तो आपका आंसर रहेगा 1 जुलाई। अगर आपसे ये इस बार का थीम पूछा जाए, यानी कि 2021 का थीम क्या था डॉक्टर डेज का, तो आपका आंसर हो जाएगा save the saviours. Next question है, hepatitis is the viral infection cause to which part of human body? तो आपका आंसर हो जाएगा लीवर। अगर आपसे ये पूछा है कि लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सा है, तब भी आपका आंसर क्या होगा, लीवर। अगर आपसे लार्जेस्ट ऑर्गन पूछा जाए तो स्किन। फ्रेंड्स आप इसमें कंफ्यूज मत होना कि लार्जेस्ट ग्लैंड कौन सा है और लार्जेस्ट ऑर्गन कौन सा है। अगर लार्जेस्ट ग्लैंड पूछा जाए तो लीवर आंसर होगा आपका, और अगर आपसे लार्जेस्ट ऑर्गन पूछा जाए तो स्किन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, last question, twinkling of star is due to which phenomena? तो फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। फ्रेंड्स ये मैंने आपको 30 क्वेश्चन करवाए हैं, ये पार्ट 2 था 1000 gk question का। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट जरूर करिएगा, और मिनिमम 10 फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा। Thank you for watching my video, please like share and comment. अब मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से टॉपिक के ऊपर। Thank you so much.